नमस्कार, रामावतार द्वारा आपका स्वागत है। लेखा शास्त्र कक्षा बारह, अध्याय तीन, साझेदार का अवकाश ग्रहण व मृत्यु पर लेखे, अध्याय चार, फर्म का समापन, प्रश्न एक से उनचास तक। प्रश्न एक, जब कोई साझेदार स्वेच्छा से वृद्धावस्था, अस्वस्थता, पारस्परिक मतभेद, आपसी सहमति अथवा अन्य किसी कारण से फर्म से अलग हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? उत्तर, साझेदार का अवकाश ग्रहण करना। प्रश्न दो, अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को क्या कहते हैं? उत्तर, बाहर जाने वाला साझेदार। प्रश्न तीन, साझेदार किन दशाओं में अवकाश ग्रहण कर सकता है? उत्तर ए, समस्त साझेदारों की सहमति से। ब, साझेदारों के मध्य हुए स्पष्ट ठहराव के अनुसार। और छ, साझेदारी ऐच्छिक है तो शेष सभी साझेदारों को अपने अवकाश ग्रहण की सूचना देकर। प्रश्न चार, साझेदार के अवकाश ग्रहण पर आने वाली लेखांकन समस्याएं कौन कौन सी है? उत्तर क, नया लाभ हानि अनुपात तथा फायदे का अनुपात ज्ञात करना। ख, ख्याति का समायोजन करना। ग, संपत्तियों व दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन करना। घ, संचित लाभों तथा हानियों का विभाजन। ड़, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी का समायोजन। च, अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को देय राशि का निर्धारण। छः, अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार के उत्तराधिकारी को देय राशि का भुगतान। और जय, पूंजी का समायोजन। प्रश्न पाँच, साझेदार के अवकाश ग्रहण करने पर शेष साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात पर क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर, लाभ विभाजन अनुपात परिवर्तित हो जाता है, अतः नए लाभ विभाजन अनुपात की गणना आवश्यक होती है। प्रश्न छः, शेष साझेदार भविष्य में होने वाले लाभ का विभाजन किस अनुपात में करेंगे? उत्तर, नए लाभ विभाजन अनुपात में। प्रश्न सात, नया लाभ विभाजन अनुपात ज्ञात करने का सूत्र क्या है? उत्तर, नया लाभ विभाजन अनुपात बराबर पुराना लाभ विभाजन अनुपात जोड़ फायदे का अनुपात। प्रश्न आठ, शेष साझेदार अवकाश ग्रहण करने वाले या मृत साझेदार के भाग को जिस अनुपात में प्राप्त करते हैं उसे क्या कहते हैं? उत्तर, फायदे का अनुपात। प्रश्न नौ, फायदे का अनुपात ज्ञात करने का सूत्र क्या है? उत्तर, फायदे का अनुपात बराबर नया लाभ विभाजन अनुपात घटा पुराना लाभ विभाजन अनुपात। प्रश्न दस, शेष साझेदारों का नया लाभ विभाजन अनुपात नहीं दिया गया है तो लाभ विभाजन किस अनुपात में होगा? उत्तर, पुराने लाभ विभाजन अनुपात में।
प्रश्न ग्यारह, अवकाश ग्रहण करने वाले या मृत साझेदार को देय ख्याति को किस अनुपात में शेष साझेदारों से वसूल की जाएगी? उत्तर, फायदे के अनुपात में। प्रश्न बारह, पुराने साझेदारों के लाभ के हिस्से में कमी का प्रतीक क्या है? उत्तर, त्याग अनुपात। प्रश्न तेरह, शेष साझेदारों के लाभ के हिस्से में वृद्धि का प्रतीक क्या है? उत्तर, फायदे का अनुपात। प्रश्न चौदह, कौन सी ख्याति का लेखा पुस्तकों में किया जाता है और क्यों? उत्तर, क्रय की गई ख्याति का, क्योंकि उसके लिए नगद प्रतिफल चुकाया जाता है। प्रश्न पंद्रह, किसी साझेदार के अवकाश ग्रहण या मृत्यु पर ख्याति का समायोजन किस माध्यम से किया जाएगा? उत्तर, पूंजी खातों के माध्यम से। प्रश्न सोलह, जब फर्म से अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को उसकी वास्तविक देय राशि से अधिक भुगतान किया जाता है तो उस अधिराशि को क्या कहते हैं? उत्तर, ख्याति में उसका भाग या गुप्त ख्याति। प्रश्न सत्रह, साझेदार के अवकाश ग्रहण पर संपत्तियों का पुनर्मूल्यांकन व दायित्वों का पुनर्निर्धारण किस अनुपात में होता है? उत्तर, उनके पुराने लाभ विभाजन अनुपात में। प्रश्न अठारह, गणना, प्रविष्टियाँ व पुनर्मूल्यांकन खाता कब बनाया जाता है? उत्तर, साझेदार के अवकाश ग्रहण और नए साझेदार के प्रवेश पर। प्रश्न उन्नीस, पुनर्मूल्यांकन पर लाभ हानि सभी साझेदारों में किस अनुपात में बांटा जाएगा? उत्तर, पुराने लाभ विभाजन अनुपात में। प्रश्न बीस, संपत्तियों और दायित्वों को पुराने मूल्य पर ही दिखाना हो तो इस विधि को क्या कहते हैं? उत्तर, स्मरणार्थ पुनर्मूल्यांकन विधि। प्रश्न इक्कीस, संचय व अवितरित लाभों का बंटवारा सभी साझेदारों में किस अनुपात में होगा? उत्तर, पुराने लाभ विभाजन अनुपात में। प्रश्न बाईस, अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को भुगतान किन विधियों से किया जा सकता है? उत्तर, एक एक मुश्त भुगतान। दो, पूंजी खाते का शेष ऋण खातों में स्थानांतरण। तीन, किस्तों में भुगतान और चार, वार्षिक विधि द्वारा भुगतान। प्रश्न तेईस, तरल साधन किसे कहते हैं? उत्तर, नगद व बैंक शेष को। प्रश्न चौबीस, किसी साझेदार के अवकाश ग्रहण करने अथवा मृत्यु हो जाने पर साझेदार के पूंजी खाते को समायोजित करने की आवश्यकता क्यों होती है? उत्तर, शेष साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन तथा फर्म की पूंजी में परिवर्तन के कारण। प्रश्न 25, वह मूल्य जिसे फर्म बीमा कंपनी से बीमा अवधि में समर्पित करने पर प्राप्त कर सकती है उसे क्या कहते हैं? उत्तर, समर्पित मूल्य।
प्रश्न छब्बीस, फर्म द्वारा सभी साझेदारों के जीवन पर ली गई एक ही बीमा पॉलिसी को क्या कहते हैं? उत्तर, संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी। प्रश्न सत्ताईस, फर्म द्वारा प्रत्येक साझेदार के जीवन पर अलग अलग लिए गए जीवन बीमा पत्र को क्या कहते हैं? उत्तर, पृथक जीवन बीमा पॉलिसी। प्रश्न अट्ठाईस, किसी फर्म के समस्त साझेदारों के मध्य साझेदारी के समाप्त हो जाने को क्या कहते हैं? उत्तर, फर्म का विघटन या फर्म का समापन। प्रश्न उनतीस, जब एक फर्म के सभी साझेदारों के बीच साझेदारी समाप्त हो जाए तो उसे क्या कहते हैं? उत्तर, फर्म का समापन। प्रश्न तीस, फर्म के समापन होने पर फर्म की सभी संपत्तियों और दायित्वों का क्या किया जाता है? उत्तर, संपत्तियों का विक्रय तथा दायित्वों का भुगतान। प्रश्न इकतीस, फर्म की सभी संपत्तियों का विक्रय तथा दायित्वों के भुगतान के बाद शेष बचा तो उसका क्या किया जाता है? उत्तर, अंतिम निपटारे के रूप में साझेदारों को खातों के माध्यम से भुगतान। प्रश्न बत्तीस, साझेदारी समापन का क्या अर्थ है? उत्तर, एक साझेदार का अन्य साझेदारों से संबंध टूट जाना। प्रश्न तैंतीस, क्या साझेदारी का समापन फर्म का समापन है? उत्तर, नहीं। प्रश्न चौंतीस, क्या फर्म की समाप्ति साझेदारी की समाप्ति है? उत्तर, हाँ। प्रश्न पैंतीस, व्यापार की सभी क्रियाएँ कब समाप्त हो जाती है? उत्तर, फर्म की समाप्ति पर। प्रश्न छत्तीस, किन परिस्थितियों में फर्म तथा साझेदारी दोनों का समापन हो जाता है? उत्तर, एक, जब सभी साझेदार फर्म को समाप्त करने का समझौता कर लें। दो, जब सभी साझेदार या एक को छोड़कर अन्य सभी दिवालिया घोषित हो जाए। तीन, जब फर्म का कारोबार अवैध हो जाए। चार, जब किसी साझेदार ने ऐच्छिक साझेदारी को समाप्त करने की सूचना अन्य साझेदारों को दे दी हो। और पाँच, जब न्यायालय द्वारा फर्म के समापन का आदेश दिया गया हो। प्रश्न सैंतीस, साझेदार स्वेच्छा से साझेदारी कब समाप्त कर सकते हैं? उत्तर, समझौता होने पर। प्रश्न अड़तीस, फर्म अनिवार्य रूप से किन परिस्थितियों को में समाप्त हो जाती है? उत्तर, एक, यदि फर्म का व्यापार अवैध हो। दो, यदि एक साझेदार के अलावा सभी साझेदार दिवालिया हो। यदि कोई भी साझेदार शत्रु देश का नागरिक हो। और चार, यदि साझेदारों की अधिकतम संख्या सामान्य साझेदारी में 20 और बैंकिंग व्यवसाय में 10 से अधिक हो। प्रश्न उनचालीस, नोटिस द्वारा साझेदारी कब समाप्त हो जाती है? उत्तर, यदि साझेदारी स्वेच्छा पर निर्भर हो। प्रश्न चालीस, किसी भी साझेदार के आवेदन पर न्यायालय किन परिस्थितियों में फर्म के समापन का आदेश दे सकता है? उत्तर एक, यदि कोई भी साझेदारी मानसिक रूप से अस्वस्थ हो। दो, यदि कोई भी सक्रिय साझेदार स्थायी रूप से अपाहिज हो जाए और साझेदारी के रूप में कार्य करने में असमर्थ हो। तीन, यदि कोई भी साझेदार दुराचार का दोषी हो जो कि फर्म के व्यापार को प्रभावित करे। चार, यदि कोई साझेदार जानबूझकर परसंविदय की अवहेलना करे। पाँच, यदि फर्म को व्यापार से केवल हानि ही होने की शंका हो। छः, यदि कोई साझेदार फर्म में अपने हित को किसी तीसरे पक्ष को हस्तांतरित कर दे। और सात, यदि न्यायालय किसी भी उचित कारण से संतुष्ट हो। प्रश्न इकतालीस, कौन सी विशेष घटनाओं के होने पर फर्म की समाप्ति हो सकती है? उत्तर एक, साझेदारी यदि किसी विशेष अवधि के लिए हो तो अवधि समाप्त होने पर। दो, साझेदारी यदि किसी विशेष कार्य के लिए स्थापित की गई हो तो उस कार्य के पूर्ण होने पर। तीन, किसी भी साझेदार की मृत्यु होने पर। और चार, किसी भी साझेदार का न्यायालय द्वारा दिवालिया घोषित होने पर। प्रश्न बयालीस, साझेदारी अनुबंध में किसी भी प्रकार के परिवर्तन का क्या अर्थ है? उत्तर, साझेदारी का समापन। प्रश्न तैंतालीस, साझेदारी फर्म द्वारा व्यापारिक क्रियाओं की समाप्ति का क्या अर्थ है? उत्तर, साझेदारी फर्म का समापन। प्रश्न चौवालीस, किसी साझेदार के प्रवेश करने, अवकाश ग्रहण करने, मृत्यु होने पर लाभ हानि अनुपात में परिवर्तन या अन्य किसी कारण से अनुबंध में परिवर्तन साझेदारी पर क्या प्रभाव पड़ता है? उत्तर, साझेदारी समाप्त हो जाती है। प्रश्न पैंतालीस, साझेदारी फर्म का समापन कब हो सकता है? उत्तर, साझेदार की अपनी इच्छा से एवं न्यायालय के आदेश पर। प्रश्न छियालीस, क्या साझेदारी की समाप्ति के बाद भी फर्म उसी नाम से व्यवसाय कर सकती है? उत्तर, हाँ, ऐसा संभव है। प्रश्न सैंतालीस, क्या फर्म की समाप्ति पर व्यापारिक क्रियाएँ जारी रह सकती है? उत्तर, नहीं, ऐसा संभव नहीं है। प्रश्न अड़तालीस, क्या साझेदारी की समाप्ति से फर्म का समाप्त होना आवश्यक है? उत्तर, नहीं, ऐसा आवश्यक नहीं है।
प्रश्न उनचास, क्या साझेदारी फर्म की समाप्ति होने से साझेदारी स्वतः समाप्त हो जाती है? उत्तर हाँ, ऐसा ही होता है। आप शांतिप्रिय हैं। रामावतार बटुक, धन्यवाद।